हेलो गाइस, स्वागत है आप सभी को Apna Guruji पे। मैं आपका दोस्त सुजीत पॉल आपको physics साथ मोहब्बत करवाने। If you want to learn physics in a simple way then बने रहिए मेरे साथ Apna Guruji पे। दोस्तों आज के वीडियो में हम लोग पढ़ने वाले semiconductor devices class twelfth physics portions. तो हालांकि हम लोग आज जो भी सारे डिवाइसेस देख रहे हैं, जो हम लोग फ़ोन यूज़ करते हैं, लैपटॉप यूज़ करते हैं, स्मार्ट वॉच यूज़ करते हैं, तो सारे चीज़ जो उनके अंदर का जो मैन्युफैक्चरिंग है उसके वो बनते हैं सेमीकंडक्टर डिवाइसेस से। अब सेमीकंडक्टर क्या होता है, उसको कैसे ऑपरेशन किया जाता है, ये चीज़ हम लोग बेसिक से स्टार्ट करेंगे। और इस, इस चैप्टर में हम लोग सेमीकंडक्टर का बेसिक से लेके उसका एडवांस तक हम लोग जाने वाले हैं। तो वीडियो को पूरा आखिर तक देखिए ताकि कोई भी कॉन्सेप्ट आपसे मिस ना हो जाए। अगर आप चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए और बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि इस तरह का वीडियो आपको रेगुलरली नोटिफिकेशन मिलते रहे। शुरू करते हैं वीडियो बिना कोई रोक टोक के। जैसे सेमीकंडक्टर डिवाइसेस में हम लोग चैप्टर में स्टार्ट करते हैं तो सबसे पहले हमको देखना पड़ता है कि मटेरियल्स कितने टाइप्स के होते हैं। तो एज यूजुअल हम लोग पता है कि मटेरियल्स बेसिकली थ्री टाइप्स के होते हैं, कंडक्टर, इंसुलेटर एंड सेमीकंडक्टर। तो सबसे पहले पार्ट जो हमारा आता है कंडक्टर पार्ट जो आता है, तो conductor, what do you mean by conductor? तो कंडक्टर एक ऐसा मटेरियल होता है जिसमें करंट फ्लो करता है और जिसका कंडक्टिविटी हाई होता है एंड रेजिस्टिविटी बहुत ही लो होता है। एंड इंसुलेटर क्या होता है? इंसुलेटर इज ए मटेरियल जिसमें कंडक्टिविटी नेग्लिजिबल होते हैं एंड रेजिस्टिविटी बहुत ही ज़्यादा होता है, जिसमें करंट फ्लो करता नहीं है, इसमें रेजिस्टेंस बहुत ही ज़्यादा होता है। एंड जो सेमीकंडक्टर हमारा है, सेमीकंडक्टर का जो मटेरियल है इसका प्रॉपर्टी क्या होता है, ये कंडक्टर एंड इंसुलेटर का प्रॉपर्टी के बीच में लाई करता है। मतलब ये नेचुरल स्टेट में क्या होता है, ये इंसुलेटर जैसे बिहेव करता है। अगर इसके साथ कुछ भी हम लोग इम्प्योरिटी ऐड करते हैं या कुछ एक्सटर्नल सोर्स इसको प्रोवाइड करते हैं तो ये कंडक्टर जैसे बिहेव करता है। तो as like it is lies the property of the semiconductor lies between the property of conductor and insulator, इसलिए इसको सेमीकंडक्टर बोला जाता है। आधा कंडक्टर, सेमी मतलब आधा, तो आधा कंडक्टर बोला जाता है। तो इसके बारे में हम लोग इस चैप्टर में सबसे ज्यादा फोकस करेंगे, इसके बारे में सेमीकंडक्टर के बारे में फोकस करें, करेंगे। तो आगे बढ़ते हैं, जैसे सेमीकंडक्टर में बढ़ेंगे तो सेमीकंडक्टर बढ़ने से पहले आपको कुछ टर्म्स के बारे में जानना पड़ेगा। तो पहला टर्म हमारा क्या होता है, एनर्जी बैंड होता है। तो एनर्जी बैंड क्या होता है, The number of atom within a crystal stone can be near to each other as well number of electrons will interact with each other. तो इलेक्ट्रॉन्स जो अपने, इलेक्ट्रॉन जो अपने, अपने अंदर जो इंटरेक्शन करते हैं तो उसका जो क्रिस्ट, कोई भी क्रिस्टल एटम होगा तो उसको नियरर इलेक्ट्रॉन्स जो होता है अपने अंदर इंटरेक्शन करते हैं। तो ये जो लेवल्स ऑफ इलेक्ट्रॉन्स अपने अंदर इंटरेक्शन करते हैं जिस भी सेल में, तो उसी से क्या फॉर्मेशन होता है हमारा एनर्जी लेवल्स फॉर्मेशन होता है। The energy levels of electron within their cell can be cause due to the change in their energy levels. Clear है बात? तो ये हमारे किसके बारे में है, एनर्जी बैंड के बारे में। तो एनर्जी बैंड के बाद हमको और दो टर्म के बारे में जानना पड़ेगा, एक है हमारा वैलेंसी बैंड और एक हमारा कंडक्शन बैंड। तो वैलेंसी बैंड क्या होता है, Valency band are the energy bands which includes the energy level of the valency electron. कोई भी जब एटम होता है तो एटम्स में हमारे वेरियस सेल्स के अंदर इलेक्ट्रॉन्स लाई करते हैं, तो उसका जो वैलेंसी सेल होता है, आउटर मोस्ट सेल में जितने सारे इलेक्ट्रॉन्स प्रेजेंट होते हैं, तो उस इलेक्ट्रॉन्स के वजह से वैलेंसी वैलेंसी इलेक्ट्रॉन्स की वजह से जो उसका एनर्जी लेवल प्रोड्यूस होता है उसे हम क्या बोलते हैं, वैलेंसी बैंड बोलते हैं। And conduction band is the energy band above the valency band. तो इसको ये जो कंडक्शन बैंड है ये वैलेंसी बैंड के ऊपर वाला बैंड होता है कंडक्शन बैंड। इसके बारे में हम लोग और आगे देखेंगे तो आपको ज़्यादा क्लियर हो जाएगा। तो अभी के लिए हम लोग समझेंगे कि जो इलेक्ट्रॉन्स है वो जो आइटम्स में जो आउटर मोस्ट इलेक्ट्रॉन्स रहते हैं उसमें जो उसका एनर्जी लेवल रहता है उसे हम लोग वैलेंसी बैंड बोलते हैं। और कंडक्शन बैंड मतलब क्या होता है, इलेक्ट्रॉन्स को अगर करंट फ्लो करना होगा तो उसको कंडक्शन बैंड तक पहुंचना पड़ेगा, जो कि वैलेंसी बैंड के एबव में रहता है। अब हमारा आता है एनर्जी बैंड गैप। अब जो यहाँ पे कंडक्शन बैंड और वैलेंसी बैंड देखिए, उसके अंदर एक एनर्जी बैंड गैप रहता है जिसको बोला जाता है energy band gap. The minimum energy required for shifting electron from the valency band to the conduction band is called the energy band gap. ये जो वैलेंसी बैंड है, वैलेंसी बैंड से इलेक्ट्रॉन को कंडक्शन बैंड में पहुंचाना है तो इसके अंदर जो एनर्जी रहता है, मतलब हमको अगर कोई भी इलेक्ट्रॉन को वैलेंसी बैंड से कंडक्शन बैंड तक पहुंचाना है, क्योंकि करंट फ्लो करने के लिए इलेक्ट्रॉन को कंडक्शन बैंड में होना जरूरी है। तो एक थ्योरेटिकल कॉन्सेप्ट है। तो अगर वैलेंसी बैंड से इलेक्ट्रॉन को कंडक्शन बैंड तक पहुंचाएंगे तो तभी जाके हमारा करंट फ्लो हो पाएगा। तो ये जो दो बैंड के अंदर जो एनर्जी का गैप रहता है इसे हम क्या बोलते हैं, एनर्जी बैंड गैप बोला जाता है। तो आज यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे वैलेंसी बैंड है और यहाँ पे कंडक्शन बैंड है, तो इसके अंदर ये वाला जो बीच में जो गैप है इसे हम क्या बोलते हैं, एनर्जी बैंड गैप इसको बोला जाता है। फिर हम लोग जब आगे देखते हैं तो यहाँ पे हम लोग कंडक्टर, इंसुलेटर और सेमीकंडक्टर को एनर्जी बैंड गैप के बेसिस में डिफरेंशिएट कर सकते हैं। तो ये जो हमारा ऑरेंज कलर में है ये हमारा वैलेंसी बैंड है और ये वाला हमारा कंडक्शन बैंड है। तो हम लोग जैसे मेटल में देखते हैं या कंडक्टर में देखते हैं, उसमें क्या होता है, ये जो वैलेंसी बैंड और जो कंडक्शन बैंड है ये ओवरलैप किए होते हैं। मतलब यहाँ से अगर कंडक्शन बैंड वैलेंसी बैंड से अगर हमको इलेक्ट्रॉन को कंडक्शन बैंड में पहुंचाना होगा तो हमको एक्सटर्नल एनर्जी का जरूरत नहीं पड़ेगा, ये ऑलरेडी ओवरलैप हो जाता है। तो ये यहाँ पे इलेक्ट्रॉन ऑलरेडी कंडक्शन बैंड में प्रेजेंट है तो ये कंडक्टर है, इसमें ज़्यादा कंडक्टिविटी रहता है। लेकिन सेमीकंडक्टर में क्या होता है, वैलेंसी बैंड और कंडक्शन बैंड में एनर्जी बैंड गैप होता है, जिस वजह से हमको एक्सटर्नल एनर्जी देना पड़ता है और एक्सटर्नल एनर्जी देके हमको वैलेंसी बैंड से इलेक्ट्रॉन को कंडक्शन बैंड में पहुंचाता है, जिसकी वजह से क्या होता है, हमारा करंट का फ्लो होता है। तो जो Semiconductors होते हैं तो उसमें मिनिमम हमारा एनर्जी बैंड गैप क्या रहता है, 1.5 इलेक्ट्रॉन, मतलब एवरेज इलेक्ट्रॉन जो हमारा बैंड गैप ऑफ एनर्जी है वो हमारा 1.5 इलेक्ट्रॉन वोल्ट है। मतलब that is minimum energy जितना हम लोग एक्सटर्नल प्रोवाइड कर सकते हैं, प्रोवाइड करके वैलेंसी बैंड से कंडक्शन बैंड में इलेक्ट्रॉन पहुंचा सकते हैं। तो उसके बाद ये जाके क्या हो जाएगा, हमारा कंडक्टर जैसे बिहेव करेगा।
लेकिन in case of the insulator यहाँ पे क्या हो जाता है, वैलेंसी बैंड और कंडक्शन बैंड के अंदर बैंड गैप जो होता है बहुत ही ज़्यादा होता है, जिसकी वजह से क्या होता है हम लोग उतना एनर्जी सप्लाई नहीं कर पाते हैं जिससे कि वैलेंसी बैंड से कंडक्शन बैंड तक इलेक्ट्रॉन पहुँच पाए और करंट कंडक्ट करे। इसलिए क्या होता है ये इंसुलेटर होता है, आज लाइक इसमें बैंड गैप ऑफ एनर्जी ज़्यादा है तो यहाँ पे कंडक्शन नहीं हो पाता है और यहाँ पे कंडक्शन बैंड में इलेक्ट्रॉन्स ऑलमोस्ट जीरो रहते हैं एक्सटर्नल एनर्जी अप्लाई करने के बाद भी, दैट्स वाई ये इंसुलेटर है। तो ये हमारा है differentiation of the conductor, semiconductor and insulator on the basis of energy band gap. तो ये कभी-कभी आपके बोर्ड्स में क्वेश्चन भी पूछ लेता है और ये थ्योरेटिकल कॉन्सेप्ट है, बस आपको डायग्राम बनाना है और इसके बीच में आपको एक्सप्लेन करना है। तो पहले आपको एनर्जी बैंड के बारे में एक्सप्लेन करना पड़ेगा, what is energy band, then valency band and then conduction band, then आपको मेटल, सेमीकंडक्टर एंड इंसुलेटर इसको अलग-अलग डायग्राम करके आपको वहाँ पे इसके बारे में लिखना होगा। बस थ्योरेटिकल है तो ज़्यादा वरी होने का कोई भी ज़रूरत नहीं है। तो इससे आगे बढ़ते हैं हम लोग। अभी हमारा जो सेमीकंडक्टर होता है तो सेमीकंडक्टर में सिंपली इसमें क्या होता है, जो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं उसके अंदर कोवैलेंट बॉन्ड होता है। तो कोवैलेंट बॉन्ड के बेसिस में उसको अलग-अलग डिफरेंशिएट किया जाता है। तो इसमें हमारा होल्स एंड इलेक्ट्रॉन्स क्रिएट होते हैं। तो हम आगे डिस्कस करने वाले हैं होल्स एंड इलेक्ट्रॉन्स क्या होते हैं और कैसे वो काम करते हैं। तो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं हमारा नेगेटिव चार्ज और यहाँ पे जो positive चार्ज है उसको हम लोग होल के हिसाब से बोला जाता है। तो होल को हम लोग आइडेंटिफाई करेंगे थोड़ी देर, थोड़ी देर बाद। होल्स किसे बोलते हैं आपको मैं एक्सप्लेन करूंगा। तो जैसे कि हम लोग आगे बढ़ते हैं तो टाइप्स ऑफ सेमीकंडक्टर में आते हैं। टाइप्स ऑफ सेमीकंडक्टर में आपका मेनली दो टाइप के सेमीकंडक्टर होते हैं। एक आपका हो गया intrinsic semiconductor and another is your extrinsic semiconductor. अब समझते हैं इंट्रिंसिक सेमीकंडक्टर क्या होता है। So intrinsic semiconductor is the pure semiconductor जिसमें कुछ भी इम्प्यूरिटी मिलाया नहीं गया होगा और it is a pure semiconductor without any significant dopant species present. तो जिस सेमीकंडक्टर और नेचुरल स्टेट में जो सेमीकंडक्टर रहते हैं उसे हम क्या बोलते हैं, इंट्रिंसिक सेमीकंडक्टर बोलते हैं, जिसके अंदर कोई भी इम्प्यूरिटी ऐड नहीं किया होगा उसे हम क्या बोलते हैं, इंट्रिंसिक सेमीकंडक्टर बोलते हैं। जिसको अगर हमको कंडक्टिविटी उसका करना है या सेमीकंडक्टर इंट्रिंसिक सेमीकंडक्टर को अगर हमको उसको कंडक्टिविटी में कन्वर्ट करना है तो हमको एक्सटर्नल एनर्जी देना पड़ेगा। जैसे कि हम लोग उसको हीट देते हैं तो हीट देने के बाद जाके वो कंडक्शन का इलेक्ट्रिक करंट कंडक्ट करता है। लेकिन जो एक्सट्रिंसिक सेमीकंडक्टर है, एक्सट्रिंसिक सेमीकंडक्टर हम लोग क्या करते हैं, इसमें कुछ इम्प्योरिटी ऐड करते हैं और इसको कंडक्टर, कंडक्टर के हिसाब से हम लोग यूज करते हैं। So when a few parts of million of a suitable impurity is added to pure semiconductor, the conductivity increases many times. Such materials are known as extrinsic semiconductor. जब भी हम लोग कोई भी प्योर सेमीकंडक्टर और इंट्रिंसिक सेमीकंडक्टर में कुछ इम्प्योरिटी ऐड करते हैं, देन जो हमारा मटेरियल फॉर्मेशन होता है उसे हम क्या बोलते हैं, एक्सट्रिंसिक सेमीकंडक्टर बोलते हैं। So why we are using the semiconductor in our electronic devices, because in electronics devices और in semiconductor we can Adjust the conductivity of the material. हमको जिस हिसाब से कंडक्टिविटी चाहिए हम लोग उस हिसाब से कंडक्टिविटी कर सकते हैं। हमको जितना कंडक्टिविटी चाहिए उस हिसाब से हम लोग इम्प्योरिटी ऐड करते हैं, उसका कंडक्टिविटी को हम लोग यूज करते हैं। तो यहाँ पे हम लोग कंडक्टिविटी को रेगुलेट कर सकते हैं, मतलब फ्लो ऑफ इलेक्ट्रॉन को कंट्रोल कर सकते हैं। That's why we are using the semiconductor materials. Then आगे बढ़ते हैं। अभी हमारा जो एक्सट्रिंसिक सेमीकंडक्टर है, हम लोग यहाँ पे इम्प्योरिटी ऐड कर दिए। तो इम्प्योरिटी ऐड करने के बाद इम्प्योरिटी भी हम लोग दो टाइप के ऐड कर सकते हैं। तो उसके बेसिस में हम लोग P type semiconductor and N type semiconductor formation करते हैं। अब P टाइप और N-type semiconductor कैसे फॉर्मेशन होता है, तो सिंपली हम लोग एक एग्जाम्पल लेंगे। यहाँ पे N-type semiconductor है और यहाँ पे P टाइप सेमीकंडक्टर है। तो आपको मैं एक्सप्लेन कर रहा हूँ कि N-type semiconductor कैसे फॉर्मेशन होते हैं एंड P टाइप सेमीकंडक्टर कैसे फॉर्मेशन होते हैं। तो हम लोग एक सिलिकॉन ले लिए। सिलिकॉन का आउटर मोस्ट ऑर्बिट में फोर इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। तो अभी क्या हो जाता है, जैसे कि इसे जैसे फोर इलेक्ट्रॉन्स हो गया तो आ, हम लोग जैसे उसको इम्प्योरिटी ऐड करेंगे तो हम लोग यहाँ पे इम्प्योरिटी जैसे ऐड कर दिए तो एक इम्प्योरिटी ऐड करने का एक पेंटावैलेंट होता है, एक ट्राइवेलेंट होता है। तो पेंटावैलेंट आपका अभी हमको सिलिकॉन के साथ कोवेलेंट बॉन्ड करने के लिए आउटर मोस्ट ऑर्बिट में फोर इलेक्ट्रॉन्स है, तो हमको फोर कोवेलेंट बॉन्ड फॉर्मेशन करना है। लेकिन हम लोग यहाँ पे अगर पेंटावैलेंट इम्प्योरिटी को ऐड कर देंगे तो उसका आउटर मोस्ट में फाइव इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, तो एक इलेक्ट्रॉन हमारा एक्स्ट्रा रह जाता है। तो यहाँ पे जो हमारा फ्लो ऑफ इलेक्ट्रॉन आता है वो हमारा फ्री इलेक्ट्रॉन की वजह से आता है। तो इलेक्ट्रॉन का जो चार्ज होता है नेगेटिव होता है, इसलिए उसको negative semiconductor type of semiconductor और N-type सेमीकंडक्टर बोला जाता है। जैसे कि ये फ्री इलेक्ट्रॉन हो गया तो ये मूवमेंट करने लगेगा, तो उसके बाद बॉन्ड ब्रेक होगा, उसके बाद फिर से इलेक्ट्रॉन मूव करने लगेगा। तो इस बेसिस में क्या होता है, ऑलरेडी यहाँ पे एक फ्री इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट होता है, दैट्स वाई ये क्या है, N-type सेमीकंडक्टर है। अभी P-type सेमीकंडक्टर किसे बोला जाता है, जब हम लोग इम्प्योरिटी के तौर में ट्राइवेलेंट एटम को यूज करेंगे। ट्राइवेलेंट में क्या हो जाता है, यहाँ पे उसका आउटर मोस्ट ऑर्बिट में थ्री इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। अब यहाँ पे जैसे कि हमको सिलिकॉन के साथ चार ठो बॉन्ड करना होगा, लेकिन हमारे पास कितना है, तीन ठो बॉन्ड है, तीन ठो इलेक्ट्रॉन है आउटर मोस्ट में, तो एक हमारा वैकेंट रह जाएगा। तो वहाँ पे वो वैकेंट रहने की वजह से वहाँ पे एक होल क्रिएट हो जाएगा, जिसका हम लोग बोलते हैं पॉजिटिव चार्ज वहाँ पे क्रिएट हो जाएगा। तो उसे हम लोग P-type सेमीकंडक्टर बोलते हैं। अभी इस होल को फिलअप करने के लिए ये वाला बॉन्ड ब्रेक होगा, बॉन्ड ब्रेक होके यहाँ पे आएगा। अब यहाँ पे एक बॉन्ड ब्रेक फॉर्मेशन हुआ, यहाँ पे एक बॉन्ड फॉर्मेशन हुआ और यहाँ पे एक बॉन्ड फॉर्मेशन हुआ, लेकिन ये वाला क्या है, यहाँ पे वैकेंट है, तो चार ठो बॉन्ड यहाँ पे फॉर्मेशन नहीं हो पाया। तो इसको फिलअप करने के लिए यहाँ से इलेक्ट्रॉन यहाँ पे आएगा, तो यहाँ पे फिर से बॉन्ड हो जाएगा, यहाँ पे होल क्रिएट हो जाएगा, फिर इस ये एटम यहाँ पे जाएगा तो फिर, फिर से यहाँ पे होल क्रिएट हो जाएगा। तो ऐसे होल के होल क्रिएशन की वजह से क्या होता है, यहाँ पे इलेक्ट्रॉन्स का फ्लो होते हैं और यहाँ पे करंट फ्लो करता है। तो इसलिए इसको क्या बोला जाता है, P-type सेमीकंडक्टर बोला जाता है। और यहाँ पे आपका इलेक्ट्रॉन, एक फ्री इलेक्ट्रॉन प्रेजेंस होने के बाद, पहले से ही यहाँ पे एक फ्री इलेक्ट्रॉन प्रेजेंस है, इंप्योरिटी ऐड करने के बाद, तो फ्री इलेक्ट्रॉन की वजह से आपका करंट का कंडक्टिविटी आता है। That's why it is known as N-type semiconductor. So you can simply write the N-type semiconductor and P-type semiconductor. So this is about the types of intrinsic semiconductor. So इसके नेक्स्ट वीडियो में हम लोग पढ़ने वाले हैं टाइप्स ऑफ semiconductor के बाद हम लोग uh, जो सेमीकंडक्टर P-type और N-type semiconductor है उसको doping करेंगे and pn-junction diode कैसे फॉर्मेशन होता है, कैसे करंट कंडक्ट होता है, फॉरवर्ड वाइज करंट क्या होता है, रिवर्स वाइज करंट क्या होता है, फिर हमारा ब्रेकडाउन कैसे होता है, करंट फ्लो कैसे करते हैं सेमीकंडक्टर में, फिर half wave rectifier, full wave rectifier, ये हम लोग स्टूडियो में करने वाले हैं। तो thank you guys for watching. Uh, if you enjoy the video or learn something from the video, please like, share and subscribe our channel, and, uh, give your suggestion in the comment section, or if there is any doubt, uh, you can write in the comment section so that I can make videos on that topic. So subscribe the channel and, uh, hit the bell icon for upcoming videos. So in the next session we are covering the chapter. Thank you guys.